नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया खबर 24 नियोस और मैं हूँ आपके साथ भावना चलिए रुख करते हैं आज की तासा खबरों की और शेडोल में हर साल की तरह इस साल भी एद उल अज्वा की नमाज बढ़ा रूड इससित इदगाह में अदा करनी थी लेकिन बारिश के कारण मुस्लिम समधाय के लोगों ने इद उल अज्वा की नमाज इदगाह में अदा नहीं कर सके खराब मुस्लिम के कारण इद उल अज्वा की नमाज जामा मस्जित संधी बाचार में 8 बचकर 45 मिनट पर अदा की गई और नुरानी मस्जित सोखी मोहला में लगभग 7 बचकर 45 मिनट पर अदा की गई वहें नैशनल मुस्लिम वेलफियर सुसाइटी के अध्याक्ष शान उल खान ने जानकारी दी कि पाली रूड इदगाह में नमाज 8 बचकर 30 मिनट पर अदा की गई खराब मौसम के चलते यहां इदगाह पर 55 और शामियाना लगाकर मुस्लिम समुदाय के लोगों ने अधा की और इद उल अज्छा के मौके पर सुरक्षा की द्रस्ट्री से एदगाह पर भारी पुलिस पर तैनाद रहा और बता दे कि भकरीईद के मौके पर बच्चों में काफी खुशी देखी गई और जो एक दूसरे को गले लगा कर भकरीईद की मुबारक बात देते हु नजराय फरीद खान की रिपूट गल्हा हमदलिल्ला हम बना हम बना हम बना हम जोप्र ।